नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप जहां भी होंगे बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, अभी जो है बिहार सरकार की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इसके बेसिस पे कहा गया है कि अगर आपका भी शादी 2007 के बाद यानी कि 22 नवंबर 2007 के बाद हुआ है तो मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के अंतर्गत जो है पाँच हज़ार रुपये की सहायता राशि दी जाएगी। ये योजना जो है बेसिकली जो लड़कियां होती हैं उनके शादी पर दी जाती है। तो ऐसे में मान लीजिए आपका अगर शादी हुआ होगा तो किसी ना किसी लड़की से ही हुआ होगा, तो इसलिए हम आपके रिगार्डिंग ही बात कर रहे हैं। तो आपके घर में जो भी महिलाएं हैं जिनका शादी हुआ है 2007 के बाद, उनके लिए जो है आप आवेदन फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसका जो एप्लीकेशन है स्टार्ट हो गया है और इसके अंतर्गत जो है पाँच हज़ार रुपये की सहायता राशि दी जानी है। तो किस तरह से फॉर्म को फिल करने हैं, साथ ही साथ इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको बनवाने होंगे, सभी जानकारी इस वीडियो में क्लियर करके बताएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियोज बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि बिहार सरकार समाज कल्याण विभाग के द्वारा एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें साफ-साफ कहा गया है कि मुख्यमंत्री कन्या विवाह का लाभ ग्रामीण एवं शहरी दोनों ही क्षेत्रों में गरीब परिवार के जो कन्या होती है उनके विवाह के समय में आर्थिक सहायता प्रदान किया जाता है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया गया है कि विवाह 22 नवंबर 2007 के पश्चात संपन्न हुआ हो, उन सभी को जो है मुख्यमंत्री जो कन्या विवाह योजना है उसके अंतर्गत जो है पाँच हज़ार रुपये की सहायता राशि दी जाएगी। इसके लिए जो है आवेदन भी शुरू कर दिए गए हैं। तो यहाँ पे सभी चीज़ हम क्लियर करके आपको बताने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप, तो वीडियो को शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा। देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इस योजना के अंतर्गत जो है लाभ लेना चाहते हैं तो आपके पास योग्यता क्या होना चाहिए। सबसे पहले कन्या के जो माता पिता हैं वो बिहार के अस्थायी निवासी होना चाहिए, यानी कि जो भी लड़की के शादी हुआ है उस पर आप अनुदान लेना चाहते हैं तो उसके माता पिता बिहार के अस्थायी निवासी होना जरूरी है। विवाह 22 नवंबर 2007 के बाद संपन्न हुआ है, उन सभी को जो है मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के अंतर्गत पाँच हज़ार रुपये की सहायता राशि दी जाएगी। विवाह के समय वधू की उम्र कम से कम 18 वर्ष और वर की उम्र कम से कम 21 वर्ष होना चाहिए। इसके लिए आपको एज प्रूफ भी देना पड़ेगा। जब भी आपका शादी हुआ है उसका एक आप प्रमाण पत्र बनाएंगे, अभी हम बताएंगे कैसे आप बनाएंगे। उस पर जब आपका बनेगा तो उस समय जो है ये उम्र मेंशन होना चाहिए, नहीं तो आपका लाभ नहीं मिलेगा। पुनः विवाह का मामला ना हो, परंतु विवाह अधिनियम के अंतर्गत वैध पुनः विवाह किया गया हो, उस मामले में यहाँ पे अनुदान दिया जा सकता है। विधवा विवाह को पुनः विवाह नहीं माना जाएगा, ठीक है, यहाँ पे साफ साफ क्लियर करके बताया गया है। अब थोड़ा सा ऊपर आएंगे तो यहाँ पे बताया गया है कि जो भी आ, विवाह का विधत जो निबंधन कराया जा गया हो, जैसे कि विवाह जब आपने किया होगा तो उसका जो विधिवत निबंधन है यानी रजिस्ट्रेशन है वो कराया गया होना चाहिए, तभी लाभ आपको मिलेगा। अभी बताएंगे आप कैसे करवा सकते हैं। दहेज नहीं लेने की घोषणा भी की गई हो, मतलब कि आपने दहेज नहीं लिया हुआ, इसका एक शपथ पत्र भी आपको देना पड़ेगा। तो ये सारे जो है अर्हता यहाँ पे रखे गए हैं, जो आप फुलफिल करते हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अब इसमें हम समझ लेते हैं कि आखिर इसमें सहायता राशि कितना मिलता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया गया है कि इस योजना के अंतर्गत कन्या को पाँच हज़ार रुपये की सहायता राशि डीबीटी के माध्यम यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के माध्यम से सीधे खाते में भुगतान किया जाता है। यानी कि आपको हाथ में पैसे नहीं मिलेंगे, आपके खाते में डीबीटी के माध्यम से भुगतान किया जाएगा। अब यहाँ पे आवेदन की हम प्रक्रिया की बात करें तो यहाँ पे कहा गया है कि आप जो है ऑफलाइन आवेदन करेंगे अपने आरटीपीएस जो काउंटर होता है, जैसे कि आप अपने ब्लॉक में जाएंगे जहाँ से आपका आय जाति निवास प्रमाण पत्र बनता है, वहाँ से इसको आवेदन आपको फॉर्म फिल करके करना होगा। अभी आपको हम फॉर्म भी देंगे। अब इसमें देख सकते हैं कि कुछ शर्तें रखा गया है जिसको आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले आप जो भी आय प्रमाण पत्र देंगे वो जो है लड़की के नाम से होना चाहिए। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो भी फॉर्म फिल किया जाएगा लड़की के नाम से ही फिल किया जाएगा। तो यहाँ पे अंचल पदाधिकारी द्वारा जो आय प्रमाण पत्र बनाए जाएंगे उसमें जो है साठ हज़ार से कम रुपए का जो है वार्षिक आय दर्शाया जाना चाहिए, मतलब कि होना चाहिए, साठ हज़ार से कम वार्षिक आय होना चाहिए। अगर आप ये प्रमाण पत्र नहीं लगाते हैं तो अगर आप गरीबी रेखा से बीपीएल कार्डधारी है यानी कि बीपीएल सूची में आपका नाम है तो उसको भी आप लगा सकते हैं, आपको आय प्रमाण पत्र लगाने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। साथ ही साथ कहा गया है कि अंचल पदाधिकारी या फिर अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा निर्गत आवास प्रमाण पत्र या फिर पासपोर्ट भूमि से संबंधित प्रमाण पत्र आपको लगाना होगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए अंचल से आप बनवा लीजिए या फिर अनुमंडल पदाधिकारी से बनवा लीजिए, जो आवास प्रमाण पत्र होता है जो कि लड़की के नाम से ही बनेगा, मतलब ये सारे चीज़ जो है लड़की के नाम से ही फॉर्म फिल किया जाएगा, आवेदिका वही रहेगी। तो ये सारी चीज़ है। नहीं तो आप यहाँ पे पासपोर्ट भूमि से संबंधित प्रमाण पत्र भी लगा सकते हैं, जो जिससे आपका निवास प्रूफ हो जाए कि आप वहीं के निवासी हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि विवाह निबंधन प्रमाण पत्र शहरी के लिए आप वार्ड पार्षद से बनवा लेंगे और ग्रामीण क्षेत्र के लिए आप मुखिया से बनवा लेंगे। इसका भी फॉर्म आता है जिसके माध्यम से आप इसको विवाह जो निबंधन प्रमाण पत्र होता है इसी को बोला जाता है, तो आप इसको करवा सकते हैं अपने मुखिया से। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं और शहरी क्षेत्र से आते हैं तो आप अपने वार्ड पार्षद से करवा सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए बहुत सारे लोगों ने आवेदन किया हुआ है, बट उनका यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया गया है कि वैसे सभी आवेदक जिन्होंने आरटीपीएस पर अपना आवेदन किया है परंतु उन्हें अभी तक योजना का लाभ नहीं मिला है, उन सभी को सूचित किया जाता है कि वे संबंधित प्रखंड में जाकर अपना आवेदन ई सुविधा पोर्टल पर अपलोड कराने हेतु वांछित कागजात जैसे कि आधार, बैंक खाता आदि संबंधित कार्यपालक सहायक को उपलब्ध करा दें। जैसे कि आपने पहले से आवेदन किया हुआ है और आपको पैसे नहीं मिले हुए हैं तो आप अपने जो ब्लॉक होता है संबंधित ब्लॉक में, वहाँ पे जाकर जो है आरटीपीएस पर जो कार्यपालक सहायक काम करते हैं उनको आधार आधार और बैंक खाता उनको देना है। वो जो ई सुविधा का पोर्टल है वहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे, जिसके बाद आपको पैसे दिए जाएंगे। तो यहाँ तक मैंने आपको क्लियर करके बता दिया। अब इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आपको करना क्या है, तो यहाँ पे आपको अपने कंप्यूटर के ब्राउजर में टाइप करना है easy to net dot com और यहाँ पे आपको सर्च करना है कन्या विवाह योजना। इस तरह से आपको सर्च कर लेना है कन्या विवाह योजना। जिस तरह से सर्च करेंगे तो आपके सामने Mukhyamantri Kanya Vivah Yojana का एक आर्टिकल आएगा, जिसको आप ओपन कर लेंगे। वैसे इसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जहां से क्लिक करके आ सकते हैं। अब यहां पे आने से फ़ायदे आपको ये होंगे कि सभी जानकारी जो है स्टेप बाय स्टेप यहां बताया गया है, आप समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ नोटिफिकेशन भी आपको यहाँ से मिल जाएगा, जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले समझ लीजिए कि यहाँ पे इसका जो विवाह निबंधन प्रमाण पत्र है या फिर इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है जिसको भर के आपको काउंटर पे जमा करना होगा, उसका लिंक यहाँ पे दिया गया है। आप चाहे तो नोटिफिकेशन को भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है कि विवाह निबंधन आवेदन पत्र है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कन्या विवाह योजना हेतु आवेदन पत्र एक खुलेगा, जिसमें देख सकते हैं कि सभी जानकारी यहाँ पे बताया गया है। प्रखंड विकास पदाधिकारी के पास इस फॉर्म को आपको यानी कि आरटीपीएस पे जमा करना होता है। यहाँ पे सबसे पहले फ़ोटो लगाया जाएगा। यहाँ पे एक बातों का ध्यान रखिएगा, जो भी फॉर्म फिल होगा वो जो है लड़की के ही नाम से फिल होगा और उसके प्रखंड में ही जमा होगा। तो यहाँ पे लड़की का नाम लिखेंगे और किस दिनांक को किस लड़के के साथ शादी हुआ है उसका नाम यहाँ पे लिखेंगे। यहाँ पे दस रुपये दिया गया है क्योंकि बहुत पुराना फॉर्म है, हो सकता है कि आप ब्लॉक में जाएंगे तो नया फॉर्म आपको मिलेगा, लेकिन पाँच रुपये तक ही दिया जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। यहाँ पे आवेदिका का नाम लिखा जाएगा, उसके पिता, माता, पति का नाम, आवेदिका का उम्र, ठीक है, आवेदिका के पति का उम्र, पिता के पति के पिता का नाम यहाँ पे, उसका पूरा एड्रेस यहाँ पे फिल करेंगे। और यहाँ पे आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, विवाह निबंधन प्रमाण पत्र इसके नीचे ही दिया गया है, जिसके माध्यम से आप विवाह निबंधन प्रमाण पत्र भी बनवा सकते हैं। और दहेज नहीं लेने के संबंधी पत्र भी नीचे दिया गया है, जिसको आप आसानी से बनवा सकते हैं। तो यहाँ पे फिर से इसी चीज़ को आपको भरना होगा, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है। अब नीचे आएंगे तो देखिए विवाह निबंधन के लिए आवेदन पत्र यहाँ पे दिया गया है, जो कि इसी से आप विवाह निबंधन प्रमाण पत्र भी बनवा सकते हैं। वर और वधू का फोटो यहाँ पे लगाना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको पूरा भरना होगा, जैसे कि नाम यहाँ पे देना होगा वर का, वधू का, उम्र वर का, वधू का, पिता का नाम, माता का नाम, सभी जानकारी वर और वधू का यहाँ पे आपको देना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे विवाह किस तरह से हुआ है उसको बताना होगा कि अविवाहित थी कि विधवा थी कि तलाकशुदा थे, जो भी है आप यहाँ पे भरेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो सभी जानकारी आपको देना है, सिग्नेचर वगैरह वगैरह करना है।
फिर से इस फॉर्म को आपको फिल करना होगा, मतलब कि तीनों फॉर्म जो है सेम फिल होगा। देख लीजिए तीनों फॉर्म जो है सेम फिल होगा आपका निबंधन प्रमाण पत्र के लिए, यानी कि आपका शादी का निबंधन प्रमाण पत्र बन रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं विवाह निबंधन प्रमाण पत्र आपको इस तरह से जो है भर के दिया जाएगा। यही आपका विवाह निबंधन प्रमाण पत्र होगा और इसी के बेसिस पर जो है आप फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तो इस तरह से विवाह निबंधन प्रमाण पत्र आप बनवा पाएंगे, ठीक है। और बनवाने के बाद आरटीपीएस काउंटर पर जाकर इस फॉर्म को आप आसानी से फिल कर पाएंगे। यहाँ पे मैंने इसका लिंक भी दिया हुआ है। साथ ही साथ इसका जो ऑफिशियल पोर्टल है वहाँ पे भी जाएंगे तो इसके बारे में जानकारी दिया गया होता है। जैसे कि इस सुविधा के पोर्टल पे आप जाएंगे, हालांकि मैंने यहाँ पे क्लिक किया हुआ है, ओपन हो रहा है, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। तो यहाँ पे देखेंगे कि आपको जो है ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आप एक ऑप्शन देखेंगे D S D S W scheme, यहाँ पे देखेंगे कि कन्या विवाह योजना, क्लिक करें, इस पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो क्लिक करने के बाद यहाँ से ऑनलाइन आवेदन तो नहीं होंगे, ऑफलाइन ही आपको करना होगा, लेकिन इसके बारे में यहाँ पे भी जानकारी आपको देखने को मिल जाता है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे कन्या विवाह योजना का जो है ऑप्शन दिया गया है, जहाँ से बेनिफिशरी का स्टेटस भी चेक कर सकते हैं और एंट्री का जो रिपोर्ट है उसको भी आप देख सकते हैं। होम पे भी आएंगे तो इसके बारे में जानकारी दिया गया होता है, जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे तो सभी के बारे में जो है जानकारी यहाँ पे आपको दिया जाता रहता है, तो आप चाहें तो यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और इसका जो भी यूजर मैनुअल है उसको भी आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। जैसे कि Mukhyamantri Kanya Vivah Yojana, इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसका जो है पूरा यूजर मैनुअल यहाँ पे दिया गया है, जिसको चाहें तो आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। तो इस तरह से जो है आवेदन करने हैं आपको। तो मैंने आपको सारा जानकारी यहाँ पे क्लियर करके बताया हुआ है कि इस तरह से आवेदन करने हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इस सुविधा, इस सुविधा का जो पोर्टल होता है ना, खुद से आप लॉगिन आईडी यहाँ पे बनाकर लॉगिन नहीं कर पाएंगे। इसके लिए डिपार्टमेंट के द्वारा ही लॉगिन किया जाता है और आपका फॉर्म फिल किया जाता है आरटीपीएस काउंटर के माध्यम से। तो यहाँ पे उनका यूजर आईडी पासवर्ड होगा, लॉगिन करके फॉर्म को फिल करेंगे। आपको जो है फॉर्म को फिल करने का मौका इस पोर्टल से नहीं दिया जाता है, इस बात को समझिएगा। केवल जो कार्यपालक सहायक होते हैं उनके पास यूजर आईडी पासवर्ड होता है, वही जो है फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो आपको जो है आरटीपीएस काउंटर पर ही जमा कराने होंगे। तो मैंने इसके रिगार्डिंग ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी बता दिया है, उम्मीद करते हैं कि आपको जानकारी मिल गया होगा। तो 2007 के बाद अगर आपका भी शादी हुआ है, मतलब आपके घर में किसी लड़की का हुआ है, या फिर आप अनुदान का लाभ लेना चाहते हैं, तो इस नोटिफिकेशन के बेसिस पे जो है फॉर्म को फिल कर सकते हैं और अपना जो अनुदान है प्राप्त कर सकते हैं। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको क्लियर करके बता दिया कि 2007 के बाद जिनका भी शादी हुआ है तो स्पेशली लड़कियों के नाम से जो है फॉर्म को फिल करना है और किस तरह से सहायता राशि दी जाएगी, मैंने जो है ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी क्लियर करके बताया हुआ है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा और इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए प्रखंड विकास पदाधिकारी से संपर्क भी कर सकते हैं या फिर इस नोटिफिकेशन को भी आप रीड कर सकते हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहां भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।